हेलो एवरीवन, मैं हूं doctor Ronak, homeopathic physician at Manasvi homeo clinic Sikar. आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले एक बहुत ही कॉमन समस्या जिससे काफी सारे लोग परेशान हैं और सालों साल ट्रीटमेंट लेने के बाद भी ये समस्या ठीक नहीं होती। ये समस्या है ringworm या फिर दाद की समस्या। दाद जिसे कि डर्मेटोफाइटोसिस या फिर टीनिया भी कहा जाता है। ये एक Fungal Infection है, फंगस की वजह से होता है। अगर हम इसके कारणों की बात करें तो इसका सबसे पहला कारण तो यही है, ये किसी Fungal Infection की वजह से होता है। एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में फैल जाता है। तो अगर हम किसी इन्फेक्टेड व्यक्ति का कोई भी सामान यूज करते हैं, जैसे कि उसके काम में लिए हुए टॉवेल, उसकी बेडशीट, उसका तकिया या फिर उसका कोई और सामान है वो हम यूज करते हैं, तो उस सामान के थ्रू ये हम तक भी आ सकता है। अगला कारण है, अगर कभी कभार कोई स्किन में किसी वजह से कोई इंजरी हो जाती है, उसके बाद में भी दाद की समस्या देखने को मिलती है। या फिर वो लोग जो कि काफ़ी ज़्यादा जिनको पसीना ज़्यादा आता है या फिर उनका पानी में रहने का काम ज़्यादा है, गीले काफ़ी टाइम तक रहते हैं, उन लोगों में भी दाद की समस्या है वो काफ़ी फ्रिक्वेंटली देखी जाती है। काफ़ी बार दाद है वो जो हमारे पेट्स है, चाहे से वो कुत्ता बिल्ली हो, उनके थ्रू फैल सकता है। अगर हम दाद के साइंस और सिम्टम्स की बात करें कि हमें कैसे पता चलेगा कि हमें दाद हो गया, तो इसका सबसे पहला जो सिम्टम हमें देखने को मिलता है वो होता है खुजली। जिस भी स्थान पर हमें दाद होने वाला है वहां पर सबसे पहले हल्की खुजली स्टार्ट होती है। खुजली थोड़े से टाइम रहने के बाद में स्किन है वो वहां से थोड़ी रफ होने लग जाती है और थोड़ी सी उभरने लग जाती है। उसके बाद में एक लगभग लोगों में एक रेड कलर का सर्कुलर पेच बन जाता है, गोल गोल एरिया हो जाता है बिल्कुल से, और जो एरिया होता है उसमें बिल्कुल छोटे छोटे से दाने हो जाते हैं। थोड़े टाइम तक ये दाने रहते हैं और कुछ लोगों में थोड़ा टाइम निकलने के बाद में इनमें पस भी भर सकता है। या फिर इस बीच में किसी ने कोई क्रीम या फिर किसी तरह का कोई ऑइंटमेंट यूज में ले लिया है तो वो जगह काफी लोगों में काली हो जाती है और वहां पर ब्लैक डिस्कलरेशन है वो देखने को मिलता है। इसमें खुजली है वो लगातार बनी रहती है। खुजली के साथ में कुछ लोगों को जलन भी हो सकती है, लेकिन खुजाते खुजाते बिल्कुल से ऐसी स्थिति आ जाती है कि पर्सन खून निकालने वाली स्थिति हो जाती है। अगर हम बात करें इसके ट्रीटमेंट की, होम्योपैथी में काफ़ी अच्छी ऐसी मेडिसिन है जो दाद को पूरी तरह से ख़त्म कर सकती है। एक बार किसी व्यक्ति को दाद होने लग जाता है तो उसकी टेंडेंसी तोड़ना काफ़ी मुश्किल होता है, लेकिन होम्योपैथिक दवाइयों से दाद को बिल्कुल पूरी तरह से जड़ से ख़त्म किया जा सकता है। यहाँ पर होम्योपैथिक दवाइयाँ डिस्कस करने से पहले हम लोग डिस्कस करेंगे कुछ प्रिकॉशंस। हम ऐसे कौन से ध्यान रखें कि हमें दाद हो ही ना, हमें इतने सारे ट्रीटमेंट की जरूरत ही ना पड़े। सबसे पहला ध्यान रखने वाली चीज तो ये है कि हमें किसी दूसरे का सामान यूज नहीं करना है।
किसी भी तरह का दूसरे का सामान यूज करते हैं तो उसकी किसी तरह का कोई भी इन्फेक्शन है वो हमारे तक आ जाता है। तो किसी भी तरह के कपड़े, टॉवेल या फिर बाकी सामान यूज करने से बचें आप। नेक्स्ट जो चीज़ हमें करनी है कि जिन लोगों को पसीना ज़्यादा आता है या फिर जिन लोगों को पानी में रहने का काम ज़्यादा होता है, वो अगर उन्हें हल्का फुल्का कोई दाद का या फिर खुजली के जैसे सिम्टम्स फील होते हैं, उस एरिया को बिल्कुल से ड्राई करके और वहाँ पर कोकोनट ऑयल लगाएं, जिससे कि आगे वो दाद है वो कुछ सीवियर फॉर्म में ना आए। नेक्स्ट हमें ये करना है कि ऐसी क्राउड वाली जगह पर जहाँ काफ़ी सारे लोग आते हैं, जैसे कि स्विमिंग पूल वगैरह है, वहाँ पर जाने से हमें बचना है। ये कुछ दो चार बातों का ध्यान रखकर हम दूसरे लोगों से इन्फेक्शन लेने से बच सकते हैं। लेकिन अगर एक बार दाद हो गया है तो होम्योपैथी में ऐसी कौन सी मेडिसिन है जिनसे हम दाद को बिल्कुल पूरी तरह से रिवर्स कर सकते हैं, इसे जड़ से खत्म कर सकते हैं। पहली मेडिसिन है टेल्यूरियम। टेल्यूरियम 30 का प्रयोग उन जगहों पर किया जाता है जहां पर दाद बिल्कुल सर्कुलर फॉर्म में हो, खुजली हो रही हो और दाने से उठ रहे हो। ऐसी स्थिति में टेल्यूरियम 30 की 2-2 बूंद सीधी जीभ पर लेनी है और दिन में 3 बार इसे काम में लेना है। नेक्स्ट मेडिसिन है सल्फर। सल्फर 30 का प्रयोग उन जगहों पर किया जाता है जहां पर दाद हो रहा है, दाने हो रहे हैं, लाल रंग के दाने हो रहे हैं, लेकिन उसमें खुजली के साथ में जलन रह रही है और जलन काफी ज्यादा रह रही है, बिल्कुल ऐसे खुजाते खुजाते कुछ आराम ही नहीं लग रहा है, इस तरह की जलन रह रही है। नेक्स्ट जो मेडिसिन है वो है रेक्सटॉक्स। रेक्सटॉक्स 30 का प्रयोग भी दाद के लिए काफ़ी अच्छा किया जाता है। यहाँ पर खुजली है वो काफ़ी ज़्यादा होती है और जो डैम्प वेदर है, थोड़ा सा नमी वाले एरियाज है, वहाँ पर ये मेडिसिन काफ़ी ज़्यादा काम करती है, या फिर वो एरियाज जहाँ पर पसीना ज़्यादा रहता है और उन जगहों पर दाद हो गया हो, उन स्थितियों में रेस्टॉक्स 30 की 2-2 बूंदें सुबह दोपहर शाम 3 टाइम लेनी है। नेक्स्ट मेडिसिन है आर्सेनिक एल्बम। आर्सेनिक एल्बम उन स्थितियों में यूज करनी है जहां पर दाद है वो इतना थोड़ा पुराना हो गया है और लाल की जगह वहां पर ब्लैक डिस्कलरेशन आने लग गया है, थोड़ा काला कलर का दाग सा होने लग गया है और वहां पर जलन है वो खुजली से ज़्यादा रह रही है, काफ़ी ज़्यादा जलन रह रही है। खुजली भी होती है लेकिन जलन की इंटेंसिटी है वो थोड़ी ज़्यादा होती है। इस मेडिसिन का प्रयोग भी 2-2 बूंद सुबह दोपहर शाम आपको 3 टाइम करना है। इनके साथ में एक बायो कॉम्बिनेशन है 20 नंबर। बायो कॉम्बिनेशन नंबर 20 है वो स्किन की सारी डिजीज में काफ़ी अच्छा काम करता है। अगर आप इन डाइल्यूशंस के साथ में वो बायो कॉम्बिनेशन लेते हैं तो आप काफ़ी जल्दी रिकवरी कर सकते हैं, अपने दांत को रिवर्स कर सकते हैं। इन मेडिसिन्स के साथ में हम एक एक्सटर्नल एप्लीकेशन के तौर पे भी एक मेडिसिन को काम में ले सकते हैं, जिससे कि जो ringworm की समस्या है वो जल्दी से ख़त्म हो जाए। एक्सटर्नल एप्लीकेशन के लिए ऊपर से लगाने के लिए हमें काम में लेना है sulphur mother tincture. Sulphur mother tincture को लगाना कैसे है? सल्फर मदर टिंचर के हमें 30 ml लेनी है और 30 ml ही कोकोनट ऑयल लेना है। कोकोनट ऑयल में सल्फर को मिक्स कर देना है और दिन में 2 से 3 बार जहाँ पर दाद हो रहा है वहाँ पर पहले पानी से अच्छे से धोना है, फिर सूखे टॉवेल से उसे सुखाना है और उसके बाद में जो हमने सल्फर और ऑयल मिक्स किया है उसको बिल्कुल अच्छे से मिलाकर और उस जगह पर लगाना है। ऐसा अगर आप दिन में 2-3 बार करते हैं तो आपकी दाद की समस्या है वो बहुत जल्दी खत्म हो जाएगी। यहाँ पर हमने जनरल अवेयरनेस के लिए कुछ होम्योपैथिक मेडिसिन डिस्कस करी है जो कि ringworm के केसेस में काफ़ी फायदेमंद है, काफ़ी जल्दी इनका असर होता है और काफ़ी जल्दी दाद की समस्या खत्म हो जाती है। लेकिन फिर भी एक बार आप अपना ट्रीटमेंट स्टार्ट करने से पहले अपने नज़दीकी होम्योपैथिक फिजिशियन से कंसल्ट जरूर कर लें। अगर आप हम लोगों से कंसल्ट करना चाहते हैं तो हमारा क्लिनिक है Manasvi homeopathic clinic, Piprali road, Sikar. यहाँ पर आप हम लोगों से मिल सकते हैं। ऑनलाइन कंसल्टेशन की सुविधा भी उपलब्ध है जिसके नंबर स्क्रीन पर दिए गए हैं। यहाँ पर आप हमें कॉल मैसेज कर सकते हैं और अपनी प्रॉब्लम्स बता सकते हैं। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया है, नॉलेजेबल लगा है तो वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाले वीडियोज के नोटिफिकेशंस आपको सबसे पहले प्राप्त हो।